Chanakya I A S academy में आप सभी का स्वागत है। हमारा आज का विषय है भारत में five G network. Bharat में five G network के बारे में आज हम विस्तार से बात करेंगे। जैसे ही भारत के अंदर फाइव जी स्पेक्ट्रम की नीलामी होती है, उसके बाद से फाइव जी सेवाओं की लॉन्चिंग पर बात होने लगती है। फाइव जी सेवाओं की लॉन्चिंग पर बात तब और ज़्यादा तेज़ हो जाती है जब jio और Airtel ये घोषणा करते हैं कि अक्टूबर दो हज़ार बाईस के अंत तक भारत में फाइव जी की सेवाएं वो लॉन्च कर देंगे, ऐसा वो संकेत देते हैं। शुरुआत में ये सारी सेवाएं सिर्फ दर्जन भर शहरों में ही मिलेंगी और उसके बाद इसका विस्तार किया जाएगा। इसकी घोषणा भी सरकार के द्वारा हो जाती है। तो इस पर जो वक्तव्य आता है वो केंद्रीय संचार मंत्रालय की तरफ से आता है। केंद्रीय संचार मंत्रालय ने हाल ही में कहा है कि देश के ज़्यादातर हिस्सों में अगले दो से तीन साल में हाई स्पीड में फाइव जी सेवाएं उपलब्ध होंगी। इसके साथ ही ये स्थिति स्पष्ट हो जाती है कि इस साल के अंत तक यानी कि दो हज़ार बाईस के अंत तक भारत के अंदर फाइव जी सेवाएं लागू हो जाएंगी। किस स्तर की होगी ये सेवाएं, इनका लेवल क्या होगा, इस पर हम बात कर लेते हैं। केंद्रीय संचार मंत्रालय ने कहा है कि ये सेवाएं अंतर्राष्ट्रीय स्तर की होंगी। सरकार ने इसके लिए राइट ऑफ वे में संशोधन किया है ताकि कंपनियों को टावर लगाने से लेकर इंफ्रास्ट्रक्चर से संबंधित जितने भी काम हैं उनको करने में उनकी लागत भी कम आए और समय भी कम लगे। सरकार के इस फैसले से कोई भी राज्य केबल बिछाने से लेकर पोल लगाने तक के जितने भी कार्य हैं इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड, उनमें अधिक शुल्क कंपनियों से नहीं वसूल कर पाएगा। आर ओ डब्ल्यू को निगरानी के लिए पी एम गतिशक्ति पोर्टल से भी जोड़ दिया गया है ताकि इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़ी समस्त प्रक्रिया ऑनलाइन हो सके, इसकी मंजूरी ऑनलाइन ही मिल सके। इससे पहले क्या होता था, इस तरह की मंजूरी लेने के लिए स्थानीय निकायों से मंजूरी लेनी पड़ती थी, जिसमें समय अधिक लगता था, लेकिन अब ये सारा काम पंद्रह दिन में ही हो जाएगा। हम जहां फाइव जी टेक्निक की बात कर रहे हैं, वहां हमारा ये जानना भी आवश्यक है कि फाइव जी तकनीक आखिर है क्या और ये कैसे दूसरी तकनीकों से भिन्न है, यानी कि फोर जी थ्री जी से कैसे भिन्न है। तो five G mobile broadband network में नवीनतम अपग्रेडेशन है, मतलब नवीन ये इसका संस्करण है, कह सकते हैं आप कि फोर जी के बाद फाइव जी आया है। फाइव जी मुख्य रूप से तीन बैंड में काम करता है, निम्न, मध्यम और उच्च आवृत्ति स्पेक्ट्रम में, जिनमें से सभी के अपने अपने उपयोग भी हैं और अपनी अपनी सीमाएं भी हैं। जैसे हम अगर निम्न बैंड स्पेक्ट्रम की बात करते हैं तो इसमें internet और डेटा एक्सचेंज की कवरेज और गति के मामले में बहुत अच्छा ये प्रदर्शन करता है।
और इसकी अधिकतम गति सौ एम बी पी एस तक होती है। जहां हम मध्यम बैंड स्पेक्ट्रम की बात करते हैं तो निम्न बैंड स्पेक्ट्रम की तुलना में इसकी गति तो उच्च होती है, मतलब कि इसकी स्पीड तो हाई होती है, लेकिन इसका कवरेज एरिया और सिग्नल की पहुंच के मामले में इसकी कुछ लिमिटेशंस होती हैं। जहां तक हम उच्च बैंड स्पेक्ट्रम की बात करते हैं तो इसमें गति काफ़ी हाई होती है, लेकिन इसमें बेहद सीमित कवरेज और सिग्नल प्रवेश शक्ति होती है कंपेयर टू मध्यम और निम्न। फाइव जी के उच्च बैंड स्पेक्ट्रम में internet की गति की अगर हम बात करें तो बीस गीगाबिट्स प्रति सेकंड तक ये होती है, जबकि ज़्यादातर मामलों में फोर जी में अधिकतम internet डेटा गति वन गीगाबिट्स प्रति सेकंड ही होती है। तो स्पीड काफ़ी हाई होती है फाइव जी में। लेकिन फाइव जी में ही जो ये तीन वर्जन है उसमें कवरेज एरिया और इसकी स्पीड के अंदर अंतर हो जाता है। जैसा कि कोई भी नई चीज़ आने वाली होती है तो हमें उम्मीद होती है कि उससे हमें कौन-कौन से फ़ायदे होंगे, हम उनसे क्या-क्या किस तरह की आशाएं लगा सकते हैं। तो फाइव जी से हमें किस तरह की आशाएं हैं, आइए हम इसमें जानते हैं। five G four G network के पचास मिली सेकेंड की तुलना में केवल एक मिली सेकेंड की विलंबता दर्शाता है, यानी कि बहुत कम टाइम में compare to four G data को ट्रांसफ़र कर देता है। दूसरा, अभी बहुत सारी समीक्षाएं आई हैं, उसके अनुसार जब हम फाइव जी का इस्तेमाल करेंगे तो हमारी कम बिजली की खपत होगी, क्योंकि हमारी बैटरी का प्रयोग जो है वो बहुत कम हो जाएगा और बैटरी यूजेस घट जाएगा क्योंकि स्पीड ज़्यादा हाई होगी। इसके अलावा फाइव जी सिर्फ तेज़ डाउनलोड और स्पीड से तक ही सीमित नहीं है। सेलुलर बैंडविड्थ में वृद्धि, तेज़ गति, कम विलंबता के साथ यह कई उपकरणों को एक दूसरे से संचार करने और दूर से नियंत्रित करने और आपस में जोड़कर इसको internet ऑफ थिंग्स को बढ़ावा देने की बात भी करता है। तो इसलिए ये और ज़्यादा स्मार्टनेस ले आएगा टेक्नोलॉजी में। इसके साथ ही फ्यूचर के अंदर फाइव जी को स्मार्ट सिटी इंफ्रास्ट्रक्चर से भी जोड़ के देखा जा रहा है और सेल्फ ड्राइविंग कारों और रोबोटिक सर्जरी के लिए भी इसको प्रयोग किया जा सकता है, ऐसी बात की जा रही है। तो इससे काफ़ी उम्मीदें हैं भारत को। अब हम बात कर लेते हैं कि फाइव जी नेटवर्क किस प्रकार का होगा। तो अगर फाइव जी के नेटवर्क की हम बात करें तो ये दो प्रकार के होते हैं और दोनों ही एक दूसरे से काफ़ी अलग होते हैं। एक होता है M M wave five G super fast, इसमें सबसे कम लेटेंसी होती है, लेकिन इसका नेटवर्क अक्सर बहुत छोटे एरिया तक सीमित होता है, यानी कि स्पीड बहुत ज़्यादा हाई होगी लेकिन एरिया कवरेज बहुत ज़्यादा नहीं होगा, बहुत सीमित होगा। दूसरा जो होता है वो होता है sub six gigahertz five G network. तो ये जो sub six gigahertz five G network है, इसमें क्या होता है कि व्यापक नेटवर्क कवरेज होता है, काफ़ी दूर के एरिया को जो है ये कवर कर लेता है, लेकिन इसकी जो गति है, स्पीड जो है वो कंपेयर टू M M wave five G उससे थोड़ा कम होती है। फाइव जी नेटवर्क कई अन्य देशों में भी प्रयोग में लाया जा रहा है और वहाँ हर जगह पर उस फाइव जी कवरेज का इस्तेमाल किया जा रहा है जो एरिया को ज़्यादा कवर करता हो, यानी कि sub six gigahertz five G का ज़्यादा उपयोग किया जा रहा है और इसी पे ही भारत ध्यान दे रहा है। इससे क्या होगा कि नेटवर्क अपनी लंबी रेंज के कारण एक आदर्श नेटवर्क होगा और जिसको स्थापित करना काफ़ी आसान होगा। जहां M M wave five G में उच्च गुणवत्ता के लिए उपयोगकर्ताओं को फाइव जी सिंगल टावरों के करीब होना ज़रूरी होगा, मतलब कि आपको गति स्पीड ज़्यादा चाहिए और आपको स्पीड ज़्यादा होने के लिए आपको टावर के आसपास भी होना पड़ेगा क्योंकि उसका नेटवर्क कवरेज एरिया बहुत कम है। वहीं दूसरी तरफ एम एम वेव में कवरेज ज़्यादा होने की वजह से अगर आप अपने टावर से दूर भी हैं तो भी आप उसका इस्तेमाल आसानी से कर पाएंगे, ये इसमें वो फ़ायदा होगा। जब भी कोई नई चीज़ आती है तो उससे रोज़गार बढ़ते ही हैं, तो फाइव जी के आने पे भी कहा जा रहा है कि भारत में इससे रोज़गार बढ़ेंगे। सरकार जो है अब तक फाइव जी पर साठ हज़ार करोड़ रुपए का निवेश कर चुकी है और आगे दूरसंचार क्षेत्र में तीन लाख करोड़ का निवेश होने जा रहा है। प्राइवेट कंपनियों ने भी अपनी कमर कस ली है और उन्होंने इसके लिए हायरिंग भी शुरू कर दी है ताकि जैसे ही फाइव जी लॉन्च होता है तो इस सुविधा को जल्द से जल्द अपने ग्राहकों तक पहुंचाया जा सके। फाइव जी के बारे में हम ऑलमोस्ट सारी बात कर चुके हैं। अब हम बात करेंगे फाइव जी से पहले के इतिहास पर, यानी कि वन जी से लेके फोर जी तक। तो जहां हम वन जी की बात करते हैं तो वन जी उन्नीस सौ सत्तर के दशक में आता है। सबसे पहले जापान के द्वारा इसे लॉन्च किया जाता है और ये वन जी मोबाइल दूरसंचार प्रौद्योगिकी की पहली पीढ़ी होती है जो केवल वॉइस कॉल की सुविधा ही प्रदान करती है। इसके बाद में जब टू जी आता है तो टू जी उन्नीस सौ इक्यानवे में आता है और दूसरी पीढ़ी में वन जी के एनालॉग सिग्नल पूरी तरह से डिजिटल हो जाते हैं। इसके साथ और कुछ इनोवेशन होते हैं जैसे कि सी डी एम ए और जी एस एम की अवधारणाएं आती हैं और इससे क्या होता है, उपयोगकर्ता पहले जहां बैठकर बात करता था एक जगह पर, वो घूम घूम कर बात करने लगता है। ये सारे इसमें होते हैं फ़ायदे। इसके अलावा भी कुछ फ़ायदे होते हैं जैसे कि पचास के बी पी एस की अधिकतम गति हो जाने के कारण आप एस एम एस भेज पाते हैं और एम एम एस की भी सुविधा मिल जाती है। इसके बाद भारत में और पूरे विश्व भर में आता है थ्री जी, तीसरी पीढ़ी। तीसरी पीढ़ी आने के बाद कुछ और बदलाव हमें दिखाई देते हैं। दो हज़ार एक में थ्री जी सेवाओं की शुरुआत होती है और इसके साथ ही मोबाइल internet तक पहुंच के साथ चार गुना तेज डेटा ट्रांसमिशन भी प्रदान होता है। यह मोबाइल फ़ोन पर email, navigation map, video calling, web browsing और संगीत की सुविधाएं देता है। इस पीढ़ी के दौरान हमने देखा होगा कि ब्लैकबेरी के फ़ोन बहुत ज़्यादा चलन में थे। इसके बाद स्टीव जॉब दो हज़ार आठ में आईफोन थ्री को लॉन्च करते हैं और इसी के साथ दुनिया को ऐप स्टोर से परिचय भी मिलता है।
इसके बाद आता है फोर जी। फोर जी दो हज़ार दस के आसपास आता है। चार जी में आज हम अधिकांश लोगों को इसको उपयोग करते हुए देख रहे हैं। जो भी प्रेजेंट टाइम में लोग फ़ोन इस्तेमाल करते हैं वो ज़्यादातर लोग फोर जी का इस्तेमाल करते हैं। और फोर जी में बहुत सारी सुविधाएं हैं। इसमें उच्च गति के साथ उच्च गुणवत्ता भी है, उच्च क्षमता वाली वॉइस और डेटा सेवाएं भी हैं और मानक फोर जी थ्री जी की तुलना में पाँच से सात गुना तेज़ी से काम करता है। थ्री जी की तुलना अगर करें हम फोर जी से तो फोर जी नेटवर्क पर एक फ़ोन को इसके कम विलंब के लिए त्वरित प्रतिक्रिया मिलती है। इसने हमारे फ़ोन को हाथ में ली गई कंप्यूटर आ, मतलब कि फोर जी आने के बाद फ़ोन लगभग मिनी कंप्यूटर हो गया है, जो आदमी अपने हाथ में फ़ोन रख के सारे वो काम लगभग कर सकता है जो हम कंप्यूटर के माध्यम से करते हैं। तो आ, मैं आशा करती हूँ कि आज के इस टॉपिक में सब कुछ समझ में आ गया होगा फाइव जी के बारे में। इसके साथ ही हम आ, कल फिर इसके साथ ही हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.